नमस्कार, आप देख रहे हैं news4nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। bihar की और देश की राजनीति में महिलाओं की कितनी ज्यादा अहमियत है ये तो आप जानते ही होंगे। bihar की भी राजनीति में महिलाएं हमेशा तत्पर रहती हैं। महिला चाहे वो वोटर हो या महिला चाहे वो नेत्री ही क्यों ना हो। दरअसल bihar की पूर्व मुख्यमंत्री और लालू प्रसाद यादव की धर्मपत्नी rabri devi कहाँ हैं? bihar की महिला मुख्यमंत्री rabri devi चुनावी प्रचार प्रसार से आखिरकार दूर क्यों हैं? bihar के पूर्व डेप्यूटी सीएम tejashwi yadav ने rabri devi को क्यों छिपा रखा है और कहां छिपा रखा है, आखिरकार बताते क्यों नहीं है? ये सवाल हमारे नहीं है, बल्कि ये सवाल है bihar के पूर्व मुख्यमंत्री और हम के सुप्रीमो jitanrammanjhi की। jitanrammanjhi ने जब से महागठबंधन का साथ छोड़ दिया, वो जब से एनडीए में आ गए, तब से लगातार महागठबंधन पर हमलावर होते नजर आते हैं। खासकर लालू परिवार को और tejashwi yadav को घेरते रहते हैं। दरअसल बीते दिनों चिराग पासवान की मां को लेकर के एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो जाती है और दरअसल ये वीडियो है जमुई की, जहां एक जनसभा को संबोधित कर रहे थे tejashwi yadav और उस वक्त उनके साथ मंच पर जमुई से राजद की प्रत्याशी अर्चना रविदास भी मौजूद थी और कार्यकर्ताओं की तरफ से कुछ ऐसे बोल बोल दिए जाते हैं, कुछ ऐसे शब्दों का प्रयोग कर दिया जाता है tejashwi yadav और अर्चना रविदास के मौजूदगी में कि अब bihar की राजनीति में इसको तूल बना लिया गया है, देश की राजनीति में इसको तूल बना लिया गया है। चिराग पासवान बाजाबता प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जो है बहुत कुछ कहते हैं tejashwi yadav को और अब इन तमाम बातों पर jitanrammanjhi ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है। jitanrammanjhi ने कहा है कि tejashwi yadav जो है वो दलितों को का के आबरू को लूटने का काम करते हैं। tejashwi yadav दलितों को अपमानित करते हैं। चिराग पासवान की मां को अपमानित किया गया है और अब इन सब के बाद jitanrammanjhi ने rabri devi को याद कर लिया है। jitanrammanjhi rabri devi को याद करते हुए एक बाजाबता ट्वीट करते हैं अपने ऑफिशियल एक्स हैंडल पर और ट्वीट करके लिखते हैं कि bihar की महिला मुख्यमंत्री rabri devi आखिर कहाँ गई? rabri devi लोकसभा चुनाव के प्रचार प्रसार से दूर क्यों है? क्योंकि महागठबंधन की तरफ से मोर्चा संभाला गया है tejashwi yadav की तरफ से। राजद के अब सुप्रीमो के बेटे हैं tejashwi yadav और लगातार bihar में चुनावी सभाओं को संबोधित कर रहे हैं अपने उम्मीदवारों के लिए। tejashwi yadav जो है वो अपने अपने उस लोकसभा क्षेत्र में पहुंचते हैं और अपने उम्मीदवारों के लिए वोटों की अपील करते हैं।
लेकिन इन सब में लालू यादव तो नजर आ रहे हैं, क्योंकि बीते दिनों लालू यादव जो है वो छपरा पहुंचे हुए थे अपनी बेटी रोहिणी आचार्य के लिए वोटों की अपील करने। मीसा भारती भी नजर आ रही है, लेकिन इन सब के बीच लालू परिवार से अगर कोई गायब है तो वो है rabri devi. Rabri devi आखिरकार bihar की राजनीति से इतनी दूर क्यों है? क्योंकि rabri devi bihar की राजनीति में पहले भी रह चुकी हैं, अभी वो एमएलसी भी हैं, तो rabri devi आखिरकार चुनावी प्रचार प्रसार में क्यों नहीं दिख रही हैं? ये सवाल पूछा गया है जो है jitanrammanjhi की तरफ से। jitanrammanjhi ने आखिरकार वो क्या ट्वीट कर दिया है जिसके बाद अब bihar की राजनीति ने एक अलग ही मोड़ ले लिया है। पहले आपको ट्वीट दिखाते हैं। तो देखिए, इस वक्त आपके स्क्रीन पर जो ट्वीट स्क्रॉल कर रहा है वो jitanrammanjhi की है, जिसमें वो लिखते हैं, राजद नेताओं को बताना चाहिए कि bihar की एकमात्र महिला मुख्यमंत्री रही rabri devi जी को आखिर चुनावी सभा से दूर क्यों रखा गया है? आखिर क्या कारण है कि tejashwi yadav जी rabri devi जी को जनता के सामने नहीं आने देना चाहते? क्या छुपा रहे हैं tejashwi yadav? तो देखिए, लोकसभा चुनाव की सरगर्मी बढ़ती ही जा रही है। कल से चुनाव की अ, अ, वोट, वोटिंग जो है वो शुरू हो जाएगी, कल से मतदान शुरू हो जाएगा। bihar के चार च-, अ, अ, लोकसभा, अ, जो है क्षेत्रों में कल जो है लोकसभा सीट पर चुनाव होने वाली है। अब इसे लेकर के नि-, rabri devi आखिरकार क्यों नहीं चुनावी प्रचार प्रसार में पहुंच रही हैं और सवाल पूछ लिया गया है jitanrammanjhi की तरफ से। मांझी ट्वीट में किस तरह से rabri devi की सभा से दूर रहने को लेकर के, bihar की राजनीति से दूर रहने को लेकर के सवाल पूछा, और सवाल आखिरकार लाजमी भी है क्योंकि bihar की एकमात्र महिला मुख्यमंत्री रही rabri devi आखिरकार इतनी अहम प्रक्रिया से दूर क्यों है? सवाल पूछा है jitanrammanjhi ने। अब इस पर, अ, प्रक्रिया, प्रतिक्रिया क्या कुछ आई गई tejashwi yadav की तरफ से या फिर राजद की तरफ से, उसके साथ हम हाजिर होंगे। फिलहाल हमें दे इजाजत, धन्यवाद।